दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि शराब पीना सेहत के लिए हानिकारक होता है, फिर भी दुनिया में बड़ी संख्या में लोग शराब का सेवन करते ही हैं। जिसके दाम जानकर आपका नशा उतर जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। टकीला के बीच स्वाद में मदबेद यानि की बहुत ही अजीव स्वाद साफ दिखाई देता है। हॉलेंड के बड़े पौधों का टकीला अकसर मीठा और फ्रूटियर चखने में होता है। की तराई अगेव स्वाद कीला एक अर्थियर स्वाद देता है। क्योंकि इस शुराप की कीमत सबसे जादा महगे होने के पीछे आधा कारण तो इसकी बोतल का है। दरसल ये बोतल गोल्ड और प्लाटिनम के साथ-साथ 6,400 हीरों से ढखी हुई है। इसकी एक बोतल की कीमत 35,000,000 डॉलर यानि की 23,89,12,325 रुपेयों के बराबर है। तो अब आप सोची सकते हैं कि ये ड्रिंग भला कौन पी सकता है। कॉमेंट करके जरूर बताई कि इसे कौन पीने चाहेगा। किसी शराब की बोतल के लिए इतनी ज़्यादा कीमत चुकाना हसने के लायक लग सकता है। परन्तु इस बोतल के मामले में इसकी कीमत के लिए इस शराब की एक बहुत ही अनोखी और रुमान्चक कहानी हैं जो आसानी से कीमत को सही ठहराती है। 1916 में प्रतम विश्रियुद्ध के दौरान जर्मनी पंडूबी द्वारा शराब ले जा रहे एक जहास को पानी में डूबो दिया गया। जिसकी वजह से ये 80 से जादा सालों तक पानी में भीतर डूबी रही। जब इसकी खोज हुई तो 1977 में इसका मलवा मिला जिसमें से शराब की 2000 बोतलों को सुरक्षित बचा लिया गया। इसलिए इसकी कीमत इतनी जादा है और ये शराब बहुत अनोखी है। अब भले ही आप इदनी महंगी शराब पी नहीं सकते लेकिन डिनर पार्टी में बताने के लिए एक आविश्वसनी इतिहास और शांदार कहानी तो मिली जाएगी आपको। ये भी दुनिया की महंगी ड्रिंक है। इसको फ्रांस में बनाये गया है और इस शराब का नाम हैंरी फोर के सम्मान पर रखा गया। इस शराब को सभी शराब का डिने कहा जाता है। ये पहली बार 1776 में उत्पादित की गई थी और 100 साल के लिए कोक बैरल में थी। इसमें 41 प्रतिशत अलकोहल की मात्रा होती है। इस ड्रिंक की बोतल पर भी प्लाटिनम और 24 कैरेट सोने की परत चड़ी होई होती है। साधी इस पर 6000 हीरे लगाए गए हैं। इसलिए ये इतनी जादा मेंगी है। इसकी कीमत 2 मिलियन डॉलर है यानि की 13 करोड 69,49,900 रुपियों के बराबर है। इतने में तो एक बड़ा सा आलिशान घर आ जाएगा है ना दोस्तों। इस बोतल की कीमत एक घर के बराबर ये कह सकते हैं। अमेरिका की लिए बोतल दुनिया की सबसे उमदा शराब मानी जाती है। इटली और फ्रांस में भी इतनी अधीक कीमत की कोई शराब नहीं आई है। कैलिफोर्निया के ओक विले में आपको दुनिया की दुरलब शराब मिल सकती है। अलाकि अब इसको ऑनलाइन वेबसाइट पर ओर्डर किया जा सकता है। ये शराब 30 साल पुरानी होती है जिसका स्वाद पके हुए अंगूर जैसा लगता है। 2000 के एक आक्शन के दौरान इसकी कीमत चैरिटी के लिए 5 लाक डॉलर लगी थी। ये शराब बेहद उचस्तरी साफ सुथरी इस्तिती में बनाई जाती है। इसमें जैमी ब्लाक करंट्स की सुगंध है और इसमें ओक के सूख्श मनिशान है। ये शराब 60 प्रतिशत ओक से बनी है और इसका रंग बैंगनी है। दुनिया की सबसे महगी शराब की सूची में इसलिए हमने इसको चौधे स्तान पर रखा है। डिवा वोटका भी दुनिया की सबसे महगी शराबों में से एक ड्रिंक है। अगर आप सोच रहे होंगे की यार ये तो विशेश रूप से वोधकाई हुई जो हमें दुकानों पर मिल जाती है। तो ऐसा नहीं है। ये सबसे महगी वोटका में से एक डिवा वोटका ट्रिपल फिल्टर्ड है। इसकी हर बोटल के बीच एक अलग तरह का सांचा होता है। जिसमें सौरस की क्रिस्टल्स रखे गए हैं। इनका इस्तिमाल आप अपनी ड्रिंक को गार्णिश करने के लिए कर सकते हैं। इसकी कीमत के जाधा होने में इसकी बोटल का हाथ है। क्योंकि बोटल का डिजाइन बहुत ही अलग है। इसकी एक बोटल की कीमत एक मिलियन डॉलर है। यानि कि 6 करोड 89,495 इंडियन रुपया है। भारत में 1000-2000 की बोटल खरीदने वाले तो बहुत मिल जाएंगे। लेकिन जिस शराब की एक बोटल की बात हम कर रहे हैं उसकी कीमत में करीबन 70 किलो सोना आ जाएगा। जियां भला इतनी कीमत सुनकर तो भाई किसी की भी आखें फटी की फटी रह जाएं। दुनिया की सबसे महगी शराबों में से एक का नाम है बिलेनियर वोटका। इसकी एक बोटल का मूले करीबन 24 करोड रुपए है। क्या हुआ जटका लगाना जियां और इससे 70 किलो सोना आसानी से खरीदा जा सकता है। अब आप सोच रहूंगे कि इस वोटका में भाई ऐसी क्या खासियत है जो आपके ठेके पर मिलने वाली वोटका में नहीं है। तो जनाब जड़ा रुखिये कीमत वोटका की नहीं बलकि इसके बोटल की है। जियां अगर ये बोतल किसी को मिल जाए ना तो वो रातो रात करोड़ पती बन जाएगा डिजाइनर लियोन वेरस की डिजाइन की हुई इस बोतल पर तीन हजार हीरे जड़े हुए है वहीं ये वोदका सीक्रिट रूसी विधी से त्यार की जाती है इस कारण बिलेनियर वोदका दुनिया की सबसे महंगी शराब है दोस्तों जितना इसका दाम है ना इतने में तो दो साल का वर्ल्ल टूर हो जाएगा बहराल ऐसा कहा जाता है कि इसका टेस्ट बाकी वोदका से अलग है और अच्छा भी है इसके नाम के मताबिक इस अलकोहल को सिर्फ अरब पती ही यानि के बिलेनियर लोग ही अफॉर्ड कर सकते हैं बिलेनियर वोदका ट्रिपल डिस्टर्ड है ये कैवर्स वॉल कैस्टल ओफ इंग्लैंड के नैचुरल पानी से त्यार की गई है ये पानी अपने आविश्वसनी हीलिंग प्रापर्टीज के कारण प्रसिद है इसे इस पृत्वी पर सबसे दुरलफ प्राकरतिक जर्नों का पानी माना जाता है इस बुदका को पहले बर्फ से च्छाना जाता है इसके बाद नॉर्डिक ब्रिच शार कोल के माध्यम से फिल्टर किया जाता है अंतमेग से धर्थी पर मौझूद सबसे खास हीरों और रतनों से बनी रेच से गुजारा जाता है बॉम्बे शेफियर रिवलेशन एक दुनिया की सबसे महगी जिन ब्रांड विस्की है जिनकी लोग प्रिता थी इसकी बोतल एक फ्लैट दर्मा नीलम रंकी है और उसके लेवल पर महरानी विक्टोरिया की एक तस्वीर छापी गई इसके अंदर अलकोहल की मात्रा अलग-अलग डोज में अलग है एक बोतल की कीमत 2,00,00,00,00,00 है यानि की 1,35,42,110 रुपया अर्मन डी ब्रिगेंस मिडास को दुनिया की सबसे महगी कैम्पेगन में से एक माना गया है इसकी बोतल की गर्दा नीचे से एक धातु की बनी होई होती है ये 30 लीटर भरी बोतल होती है इस ब्रांट को 2013 में गायक और उदमी जे जेट द्वारा खरीदा गया और ये बोतल एक 14 वर्षी फ्लेवर फ्लैव द्वारा डिजाइन किया गया था जो इस कमपनी के मालिके बेटे थे और उन्होंने ही इस बोतल को लाने के लिए कहा इसकी बोतल का बड़ा साइज इसकी कीमत की एक बड़ी वज़ा है इसकी कीमत 2,15,000 डॉलर है यानि की इतने में 1,46,18,21 रुपिया होता है रॉल सलूट की ये बहतरीन विस्की है इसको रॉल सलूट स्कॉच विस्की कहा जाता है चिवास ब्रदर्स, एवर्डीन ने स्कॉट लैंड में 1801 में इसकी कमपनी स्थापित की थी और ये उनके द्वारा उतपादित एक ब्रांड है जो की कम से कम 45 साल में बनी थी और ये दुरलफ मिश्रन नायाब और सबसे महंगी विस्की में से एक है कहा जाता है कि इसकी बोतल में 413 सफेद और काले हीरे और 22 कैरेट रतने शामिल है कि सभी या तो सोने या चांदी के लगाए गए है इसलिए इसकी कीमत बहुत जादा है इसकी कीमत 2,15,000 डॉलर है यानि कि इतने में 1,46,1,821 रुपया होता है 1.2 लाग के बियर इंडिया में बियर का सबसे महंगी बियर कौन सी है शायद आपको नहीं मालू होगा भी तो कितने की एक हजार या दो हजार या फिर पांच हजार लेकिन आपको ये जानकर ताजुब होगा कि दुनिया की सबसे महंगी बियर बियूइंग अंटाक्टिका नेल एल का नाम है इसके एक पांच की कीमत करीवन 1.2 लाख रुपए है अंटाक्टिका के इस बियर की अब तक सिर्फ 30 बोतले ही बेची गई है और इसकी बची हुई सभी बोतले आस्ट्रेलिया में है हमारे लिस्ट की आखरी शराब है जोसे आप जरूर खरीद सकते हैं तो इसे आप देख भी लीजे लाउस एक खुबसूरत देश है जहां मिलने वाली शराब की कीमत भी बहुत कम होती है लाउस में मिलने वाली विंग विंग बियर बहुत ही सस्ती होती है जो की लाउस की यातरा पर आय परटकों को कम पैसों में अधिक मस्ती करने और हैंग ओवर जैसी गतिविदियों के लिए शानदार है लाउस देश खासकर बजट यातरियों के लिए एक शानदार डेस्टिनेशन के रूप में जाना जाता है लाउस में ना केवल शराब बलकी अन्य चीज़ें भी बहुत सस्ती हैं पार्टी और भीरबार से बरे शेत्र में आप एक डॉलर में 700 ml की शराब की बोतल ले सकते हैं सस्ते नशे की एक्षा रखनेवालों के लिए थाइलेंड देश की यातरा किसी स्वर्ग से कम नहीं होती है थाइलेंड जितना अधिक अपने यहां होने वाली थाई वसाहज और अन्य गतिविधियों के लिए प्रसिद्ध है उससे भी अधिक यहां मिलने वाली दुनिया की सबसे सस्ती शराब के लिए भी जाना जाता है जो की अन्य पड़ोसी देशों की तुलना में बहुत अधिक सस्ती है हाईलेंड में मिलने वाली 7-11 बियर बोतल एक डॉलर में आसानी से मिल जाती है लेकिन अमेरिका जैसे देशों में इसकी कीमत 3 डॉलर से कम नहीं होती है उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों आज के वीडियो में पसितना आई अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ में फैमिली के साथ में शेयर करना बिलकुल न भोले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेए meet you in another video, till that, good bye